हेलो दोस्तों, मैं माला Manu ki sweet garden में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? दोस्तों ये croton का प्लांट है और मैं इसे कटिंग से लगाई हूँ। कटिंग मैं कहाँ से लाई, कैसे लगाई, कितने दिनों में कटिंग लगा, बहुत सारी बातें हैं जो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। आज मैं इसे गमला में report की हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। ये कटिंग मैं अपने पड़ोसी अंकल के यहाँ से मंगाई हूँ दोस्तों। बगल में अंकल हैं और उनके पास चार पांच वैरायटी का croton का प्लांट है। मैं अपने टेरिस पे थी तो देखा अंकल हार्ड प्रूनिंग कर रहे थे croton plant का, और ये बात तीन महीने पहले की है दोस्तों। तो मैं ज्योति को भेजी कि जाओ वहाँ से कटिंग ले लेना, और इसे बता दी थी कि पेंसिल के मोटाई और थोड़ा सा बड़ा साइज का लेना, और जो अपने पास नहीं है वही लेके आना। तो ये दो का लेके आई है, दो वैरायटी का croton का लेके आई है, और मैं इसे कटिंग करना भी सिखा दी थी दोस्तों। जब मैं करती हूँ और इसे मोबाइल से शूट करने नहीं आता है, तो जब ट्राइपॉड से करती हूँ तो कितना बार ऐसा हो चुका है कि मेरा मोबाइल ही गिर जाता है ट्राइपॉड से और अच्छे से शूट नहीं हो पाता है, परेशानी हो जाता है, और मोबाइल का स्क्रीन भी टूट गया था। तो मैं कर रही हूँ शूट और ज्योति कटिंग कर रही है, अच्छे से कर रही है, इसे मैं बता दी थी पहले, बहुत कुछ सीख ली है। और मुझे ऑफिस जाने का भी लेट होता रहता है, मॉर्निंग में मैं करती हूँ ये सब, शाम में आती हूँ तो बहुत लेट हो जाता है और ज्योति भी नहीं होती है। तो देखिए दोस्तों, मैं रूट हार्मोन भी रखी हूँ, लेकिन रूट हार्मोन का मुझे अच्छा रिजल्ट नहीं मिला। तो मैं हल्दी से जब भी कटिंग को ग्रो करती हूँ तो बहुत अच्छे से ये ग्रो हो जाता है। तो ज्योति को मैं हल्दी दी हूँ और देखिए वो दोनों तरफ से सभी लीफ को हटा करके और दोनों तरफ से हल्दी में डिप करके रख देगी। और कटिंग मैं लगाऊंगी भुजिया के पैकेट में, लोहे का होल करने वाला मैं रखी हूँ और उसी से होल करके मैं लगाऊंगी। देखिए ये डिप करके और नीचे में रखती है, इस तरह से आप नहीं रखिएगा, ऐसे में फंगस लगने का चांस रहता है। तो सभी को दोनों तरफ से डिप करके मैं डब्बे पर रख दी हूँ और मैं भुजिया के पैकेट में चारों को एक साथ ही लगा दी दोस्तों। यहाँ देखिए तीन महीने के बाद ही ये प्लांट कितने अच्छे से लग गया है, सभी में लीफ कितने अच्छे से हो गया है। तो आज मैं इसको गमला में report करूँगी। तो ज्योति देखिए यहाँ पे कट कर रही है, कट करके फिर चार एक ही जगह है तो बहुत स्थिर से इसे निकालना पड़ेगा, बहुत आराम से खुरपी से मैं चारों को अलग करूँगी। अपने घर का मिट्टी है तो बहुत अच्छा होता है, बहुत हल्का होता है, तो बहुत थोड़ा सा टच करने पे ही देखिए कितने अच्छे से ये अलग हो रहा है। और नर्सरी से आप लाएंगे परचेज करके प्लांट को तो वो चिकनी मिट्टी में होता है, बहुत हार्ड होता है, तो उससे प्लांट बहुत अलग तुरंत नहीं होता है, उसमें पकड़े हुए रहता है मिट्टी कस करके, चिकनी मिट्टी होता है। और अपने घर का मिट्टी है और बहुत अच्छा है। तो देखिए सभी प्लांट अलग बहुत आसानी से हो गया है। देखिए सभी में रूट भी कितने अच्छे से आ गया है, इसमें उतना लीफ नहीं आया है और सभी में लीफ है और इसमें लीफ नहीं है। तो फिर मैं चारों को अलग करके और एक ही पॉट में लगा दूँगी। अभी मेरे पास पॉट का अभाव है, मिट्टी का पॉट मेरे पास नहीं है। इन सभी प्लांट के लिए मिट्टी का पॉट ही बहुत अच्छा होता है। अभी मैं प्लास्टिक के बारह इंच के पॉट में रिपोर्ट कर दूँगी। ये तुलसी के प्लांट के नीचे रखा हुआ था और उसका सीड झड़ के देखिए इसमें कितना सारा खुद से हो गया है। मिट्टी मैं देखिए बहुत हल्का बनाती हूँ। अपने गार्डन का ही मिट्टी है, इसमें काउडेन कंपोस्ट राइस हस मैं मिलाई हूँ और फंगी साइड मैं साफ़ यूज करती हूँ। सभी को अच्छे से मिक्स करके मैं बोरी में हमेशा स्टोर करके रखती हूँ। कोई पॉट जब मुझे भरना होता है तो इसी से मिट्टी यूज करती हूँ। यहाँ देखिए टिकरी भी मैं अपने घर का वेस्ट दिए से ही यूज की हूँ। और यहाँ जो कॉटन है वो भी मैं सिलाई करती हूँ, वेस्ट हो गया है तो मैं पॉट में ही रखती हूँ। यहाँ आधी पॉट से ज़्यादा मैं मिट्टी रखूँगी। जो कटिंग है उसमें रूट बहुत ज़्यादा नहीं है तो आधा पॉट मैं मिट्टी भर दूँगी। उसके बाद मैं सारा कटिंग, देखिए इसमें रूट बहुत छोटा है तो इसे मैं बहुत ज़्यादा डीप में नहीं रखूँगी, दो इंच ऊपर से छोड़ करके और फिर सारे कटिंग को मैं इसमें लगा दूँगी। चार कटिंग है और चारों कटिंग को थोड़ा सा अलग अलग हटा करके चारों को लगा दूँगी। और दो महीने के बाद मैं फिर इसे दूसरे पॉट में अलग अलग पॉट में इसे अलग अलग शिफ्ट करूँगी। पानी दे करके मैं इसको धूप में ही अभी रखूँगी, क्योंकि अभी का धूप ज़्यादा तेज़ नहीं होता है। अभी धूप इसके लिए अच्छा रहेगा तो धूप में मैं इसको रख दी हूँ दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना नहीं भूले। Okay, bye bye, happy gardening.